IGNOU ने दो इम्पोर्टेंट अपडेट की है जिसके बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। ये अपडेट आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को कंप्लीट देखिए और IGNOU से रिलेटेड ऑथेंटिक और ऑफिशियल अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले बात करते हैं राइटिंग कॉम्पिटिशन के बारे में। तो IGNOU की तरफ से नेशनल फीचर राइटिंग कॉम्पिटिशन का आयोजन किया जा रहा है। इसमें आप पार्टिसिपेट करके Cash Prize और सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं। डिटेल में बात करें तो इसमें आपको ये बताया गया है। पहले बात करते हैं थीम के बारे में कि इसमें थीम क्या है, यानी कि किस टॉपिक के ऊपर आपको लिखना होगा। तो यहाँ पर बताया गया है अमृत काल में राष्ट्र निर्माण और भारतीय युवा प्रेरणा स्रोत के रूप में स्वामी विवेकानंद, इस टॉपिक के ऊपर आपको लिखना होगा। अगर इसमें आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो तीन भाषाओं में आप लिख सकते हैं, हिंदी में, तमिल में और इंग्लिश में। किसी एक भाषा में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। बात करें कि इसमें पार्टिसिपेट कौन कर सकता है, तो कोई भी स्टूडेंट इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। अगर आप कॉलेज स्टूडेंट है या फिर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है तो आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और जो वर्ड लिमिट बताया गया है, यानी कि जो आप लिखेंगे तो उसका वर्ड लिमिट रहना चाहिए 1200 से 1500 के बीच में। और प्राइस की बात करें तो बताया गया है Cash Prize और सर्टिफिकेट आपको दिया जाएगा। तीनों ही भाषाओं में आपको अलग अलग Cash Prize और सर्टिफिकेट दिया जाएगा। और सबमिशन का जो लास्ट डेट है, यानी कि जब आप इसको लिख लेंगे तो इसको सबमिट करने के लिए जो लास्ट डेट है वो है 7 दिसंबर 2022। 12 जनवरी 2023 को रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया जाएगा। डिटेल में बात करते हैं कि इसे आपको सबमिट कहां पर करना होगा। तो सबमिट आप दो तरीके से कर सकते हैं। पहले तो आप इस गूगल फॉर्म के माध्यम से ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं, यहाँ पर अपना सभी डिटेल्स डालने के बाद, और इसे आप कोरियर के थ्रू भी सबमिट करवा सकते हैं हार्ड फॉर्मेट में, जिसके लिए यहाँ पर एड्रेस भी दिया गया है। इस एड्रेस पर आप सबमिट करवा सकते हैं। और अगर आप ऑनलाइन सबमिट करना चाहते हैं तो इस लिंक पर आपको आना होगा। इसका लिंक जो है नीचे मेंशन किया गया है। यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पर आपका जो भी यूनिवर्सिटी या फिर कॉलेज का नाम है वो आप लिखेंगे, यहाँ पर ईमेल आईडी लिखेंगे, यहाँ पर फोन नंबर लिखेंगे और यहाँ पर आपको बताना है कि आपने कौन से भाषा में इस फीचर राइटिंग को लिखा है, तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। और जो आपका आईडी कार्ड है वो आप यहाँ पर अपलोड करेंगे इमेज फॉर्मेट में या फिर पीडीएफ फॉर्मेट में। ये जो आप लिखेंगे इसे आप वर्ड फॉर्मेट में यानी कि टाइप करके भी लिख सकते हैं या फिर आप हाथों से लिख करके पीडीएफ फाइल बना करके अपलोड कर सकते हैं। और इसका साइज जो है 10 MB से कम होना चाहिए। यहाँ अपलोड पर क्लिक करके सबमिट करेंगे तो आपका जो इसमें पार्टिसिपेट सक्सेसफुली हो जाएगा। और इसके बारे में मैंने आपको टेलीग्राम पर बहुत पहले ही बता दिया था। अगर अभी तक आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। इससे ये फायदा होगा कि जो भी अपडेट आते हैं वो आपको तुरंत से ही पता चल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया हुआ है। और अब बात करते हैं प्रोजेक्ट के बारे में। तो IGNOU की तरफ से एक लिंक दिया गया है जिसमें आपको ये बताया गया है कि दिसंबर 2022 एग्जाम के लिए अगर आप अपना project report, dissertation, field work या फिर इंटर्नशिप सबमिट करना चाहते हैं तो उसके लिए जो लिंक है वो एक्टिव कर दिया गया है। इस लिंक के माध्यम से आप अपना प्रोजेक्ट रिपोर्ट ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं। और इसके लिए आपको ये भी बताया गया कि जो सबमिशन का लास्ट डेट है वो है 30 नवंबर 2022, यानी कि प्रोजेक्ट रिपोर्ट सबमिट करने के लिए आपको 30 नवंबर तक का समय दिया गया है। तो इससे इतना तो कन्फर्म हो गया कि जो आपके असाइनमेंट है वो भी अब 30 नवंबर तक ही सबमिट होने वाले हैं। अभी 31 अक्टूबर है लास्ट डेट असाइनमेंट सबमिशन का, लेकिन इसको एक्सटेंड किया जाएगा और आपको असाइनमेंट भी 30 नवंबर तक सबमिट करने का मौका दिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको ये भी बताया गया कि जो आपका DECE04 का ये जो प्रोजेक्ट होता है ये आप इस लिंक पर सबमिट नहीं कर सकते हैं, इसके लिए अलग से लिंक आपको दिया जाएगा। और जो आपका असाइनमेंट है और साइनॉप्सिस है वो भी आप यहाँ पर सबमिट नहीं कर सकते हैं। क्या क्या चीज़ें सबमिट कर सकते हैं वो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। सबमिट करने के लिए आपको नीचे आना होगा, यहाँ यस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको इस तरीके से अकाउंट लॉगिन करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर अकाउंट को लॉगिन करने के बाद आप अपना प्रोजेक्ट रिपोर्ट वगैरह यहाँ से सबमिट कर सकते हैं। और इसका लिंक आपको कहाँ पर मिलेगा, IGNOU के मेन वेबसाइट पर यहाँ पर अपडेट कर दिया गया है। इसके अलावा आप हमारे पोस्ट पर आएंगे, नीचे करेंगे तो यहाँ पर भी इसको मेंशन किया हुआ है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो जो लिंक है वो इस तरीके से ओपन हो जाएगा। और अगर बात करें कि दिसंबर 2022 एग्जाम के लिए जो एग्जामिनेशन फीस सबमिशन का लास्ट डेट है इसको एक्सटेंड किया जाएगा या फिर नहीं, तो अगर आप 31 अक्टूबर तक एग्जाम फीस को सबमिट करते हैं तो आपको कोई भी फाइन नहीं देना होगा, पर सब्जेक्ट का आपको सिर्फ 200 रुपये देना होगा। और अगर आप 1 नवंबर से लेकर के 15 नवंबर तक एग्जाम फीस को सबमिट करते हैं तो आपको 1100 रुपये फाइन देना होगा। बात करें कि लास्ट डेट को एक्सटेंड किया जाएगा या फिर नहीं, तो यहाँ पर ज़्यादातर चांस है कि जो लास्ट डेट है विदाउट लेट फीस के इसको एक्सटेंड नहीं किया जाएगा। तो आप कोशिश कीजिए कि आप 31 अक्टूबर तक एग्जाम फीस को सबमिट कर देंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो बाद में फिर आपको लेट फीस का चार्ज देना होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं।